भोजपुरी पावर स्टार पवन सिंह की फिल्म आ रही है बॉस। इस फिल्म के ट्रेलर की बात हमने बहुत पहले आपको अपने वीडियो में कर दी थी और हमने अब तक पवन सिंह की इन दो चार सालों में रिलीज़ हुई जितनी भी फिल्में हैं उनमें से सबसे लो क्वालिटी का ट्रेलर हमने इसे बताया था। ये बात और है कि कुछ लोगों को हमारी ये बातें बड़ी बुरी लगी थी, लेकिन आज खुद पवन सिंह इस फिल्म का प्रमोशन करने के लिए तैयार नहीं है। जी हाँ, और आपको जानकर हैरानी होगी कि इसका खुलासा खुद इस फिल्म के प्रोड्यूसर प्रेम राय ने किया है। प्रेम राय ने कहा है कि प्रमोशन तो दूर, पवन सिंह हमारे मैसेजेस का भी जवाब नहीं दे रहे। जी हाँ, आपने सही सुना, यहाँ पर प्रेम राय ने पवन सिंह पे एलिगेंस लगाते हुए ये कहा है कि हमारे जो हीरो हैं इस फिल्म के पवन सिंह, वो हमारी फिल्म को प्रमोट नहीं कर रहे हैं। हमने उन्हें लगातार कई मैसेजेस भेजे हैं, लेकिन हमारे मैसेजेस का भी जवाब उन्होंने नहीं दिया है और उन्होंने ये बहुत ही अनप्रोफेशनल रवैया अपनाया है। खैर, हम आपको यहाँ ये बता देते हैं कि प्रेम राय ये कह रहे हैं कि जब ये फिल्म रिलीज़ होगी तब ये पवन सिंह के जो कैरियर है उसमें मील का पत्थर साबित होगी। लेकिन हमने जब इस फिल्म का ट्रेलर देखा था और इस फिल्म के ट्रेलर का रिव्यू किया था, तब हमने इस फिल्म के ट्रेलर का रिव्यू जब किया था तभी हमने कह दिया था कि ये जो फिल्म है पवन सिंह की, उसका जो ट्रेलर है, उसकी जो क्वालिटी है वो बहुत ही लो है और इस ट्रेलर में बहुत लूप है, यानी बहुत से फॉल्स पॉइंट हैं जिस पे इस फिल्म के क्रिएटिव टीम को ध्यान देना चाहिए था। लेकिन जो पवन सिंह के प्रोड्यूसर हैं उनका कहना है कि ये जब भी फिल्म रिलीज़ होगी तो बॉस के आगे कोई भी नहीं टिकेगा। लेकिन ये तो आने वाला वक्त बताएगा। खैर, ये फिल्म दशहरे पे रिलीज़ होने वाली थी, लेकिन इसे रिलीज़ नहीं किया गया और इसका सबसे बड़ा कारण यही बताया जा रहा है। जी हाँ, बताया जा रहा है कि पवन सिंह का इस फिल्म को सपोर्ट ना करने का सबसे बड़ा कारण यही बताया जा रहा है कि दर्शकों को पहले तो इस फिल्म के लिए लोगों ने बेवकूफ़ बनाया कि ये फिल्म दशहरे पे रिलीज़ हो रही है, लेकिन दशहरे के बजाय अब इसे डिले कर दिया गया कि दिवाली के बाद रिलीज़ होगी। लेकिन बिहार में ये फिल्म छठ पूजा पर रिलीज़ होगी। आपको बता दें कि दिल्ली, मुंबई, गुजरात, बनारस जैसे जगहों पर ये फिल्म पाँच तारीख को रिलीज़ होगी, यानी पाँच नवंबर को रिलीज़ होगी। और वहीं बिहार और छत्तीसगढ़ में ये फिल्म छठ के मौके पर रिलीज़ होगी। तो भाई जितने भी फैंस हैं पवन सिंह के, वो तैयार हो जाएं क्योंकि उनके लिए एक फिल्म आ रही है पवन सिंह की बॉस। अब पवन सिंह का जो है इस फिल्म के लिए प्रमोशन ना करने का कई वजह बताई जा रही है। पहली तो हमने आपको पहले बता दिया, ट्रेलर का जो बहुत ही ठंडा रिस्पॉन्स मिला वो पवन सिंह को नहीं भाया। जिस क्वालिटी का ट्रेलर रिलीज़ किया गया है उस क्वालिटी के तो पवन सिंह के आजकल गाने भी रिलीज़ नहीं किए जा रहे हैं। दूसरी बात, इस फिल्म में पवन सिंह के लुक्स के साथ भी बहुत ही छेड़खानी की गई है जो किसी भी स्टार को अच्छा नहीं लगेगा।
तीसरी बात कि दशहरे पर कहकर इस फिल्म को दिवाली पर रिलीज़ किया जा रहा है, यानी कि सीधे सीधे पवन सिंह ने अपनी ही फिल्म का प्रमोशन करने से इसलिए इनकार कर दिया है कि उन्हें इस फिल्म के क्रिएटिव जो टीम मेंबर हैं उनसे ही प्रॉब्लम है और साथ ही साथ इस फिल्म के प्रोड्यूसर से भी। आपको ये भी बता दें कि इस फिल्म को करने के लिए ऐसा कहा गया था कि पवन सिंह ने एक सौ इक्यावन रुपये ही चार्ज किए थे, जिससे पवन सिंह काफ़ी हर्ट भी हुए हैं कि उन्होंने जिस पर विश्वास किया उन्हीं लोगों ने पवन के साथ विश्वासघात किया। भोजपुरी जगत की हॉट और मसालेदार GOSSIP के लिए हमें सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए।